टोंक हिंसा मामले पर कल तक जो बाबा किरोड़ी न्यायिक जांच के मामले पर ग्रामीणों पर भड़क रहे थे, ताव खा रहे थे, वो Kirodi Meena आज नरम पड़ गए हैं। न्यायिक जांच की मांग को लेकर कह रहे हैं कि अगर ग्रामीण कहेंगे तो ये जांच करवा दी जाएगी। और पहली बार शायद Kirodi Meena की लगभग चार दशक की राजनीति में टोंक हिंसा मामले पर जो भूमिका वो अदा कर रहे हैं, उस भूमिका में उन्हें अपने ही समाज का साथ नहीं मिलता शायद दिखाई दे रहा है। अपने ही समाज, अपने ही समर्थक, अपने ही वोटर्स के बीच शायद वो भरोसे की कमी महसूस कर रहे हैं। शायद वो ये देख पा रहे हैं कि जो भूमिका वो सरकार के साथ मिलकर टोंक हिंसा मामले में निभा रहे हैं, शायद ग्रामीण उस पर विश्वास नहीं जता पा रहे। कल की तस्वीर आपने देखी किस तरीके से किरोड़ी लाल मीणा ग्रामीणों पर भड़के थे। आज सवाल क्या है? आज उन मुलाक उन ग्रामीणों से मुलाकात की जो टोंक जेल में बंद हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि Naresh Meena से भी मुलाकात की है, हालांकि इस मुलाकात को लेकर कोई जानकारी नहीं सामने आई, लेकिन सवाल क्या है देखिए मैं आपको बताता हूं। Naresh Meena और किरोड़ी लाल मीणा के बीच बातचीत क्या हुई है। आज कहा जा रहा था कि ग्रामीणों के साथ साथ जो जेल में बंद Naresh Meena है उनसे भी मुलाकात किरोड़ी लाल मीणा करेंगे। तो क्या कोई खास संदेश लेकर, सरकार का कोई खास संदेश लेकर क्या किरोड़ी लाल मीणा Naresh Meena से मिलने जेल में पहुंचे थे? क्या था वो खास संदेश? क्या किसी तरह का ऑफर था या किसी तरह का एक सख्त संदेश था? यह टटोलने की कोशिश करेंगे। दूसरा सवाल क्या है, क्या दो नाव में पैर रखकर बाबा फंस गए? एक तरफ सरकार, एक तरफ वो ग्रामीण, वो समाज जिसके बलबूते पर 40 साल की एक बढ़िया राजनीति, मजबूत राजनीति किरोड़ी लाल मीणा ने की है। इन दोनों के बीच किरोड़ी लाल मीणा फंसे हुए हैं। और क्या इन्हीं दोनों नावों पर पांव रखने से एक साथ बाबा घुटन महसूस कर रहे हैं या बड़ी छटपटाहट महसूस कर रहे हैं? तीसरा सवाल क्या है, टोंक हिंसा में न्यायिक जांच पर क्या ग्रामीण अड़ गए हैं? जैसा मैंने पहले जिक्र किया, बीते दिन जब एक तरीके से कहें तो सरकार की तरफ से ग्रामीणों से मुलाकात गृह राज्य मंत्री की कराई किरोड़ी लाल मीणा ने, तो मीटिंग में जो बात हुई, लेकिन जब बाहर न्यायिक जांच की बात हुई तो काफी ज्यादा ताव खाए हुए किरोड़ी लाल मीणा ग्रामीणों पर नजर आए थे। लेकिन यहां पर अभी वो ताव काम नहीं आया।
वो भड़क काम नहीं आई। अब ग्रामीण न्यायिक जांच की मांग पर क्या अड़े हुए हैं यह भी आपको बताएंगे। विपक्षी नेताओं को, सचिन पायलट को आखिर बयानबाजी की नसीहत, बयानबाजी की सलाह क्यों दे रहे हैं किरोड़ी लाल मीणा, यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। तो इन्हीं सवालों के जवाब टटोलने की कोशिश करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि Rajasthan की राजनीति, उसके सटीक विश्लेषण और अंदर की खबरें दिखाने वाला स्पेशल शो INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। किरोड़ी लाल मीणा ग्रामीणों के डेलीगेशन को गृह राज्य मंत्री और मंत्री कन्हैया लाल चौधरी से मुलाकात कराने के बाद आज उन ग्रामीणों से मुलाकात करने पहुंचे जो टोंक हिंसा मामले में पुलिस की तरफ से गिरफ्तार किए गए और टोंक जेल में बंद हैं। जानकारी यह भी आई कि Naresh Meena से भी मुलाकात वो करने वाले हैं। औपचारिक जानकारी Naresh Meena से मुलाकात की अभी नहीं दी गई है। अब जब मुलाकात करने पहुंचे तो सबकी नजरें टोंक जिला जेल पर अटकी हुई थी कि जब बाबा पहुंचेंगे अंदर मुलाकात उन युवकों से करेंगे जो इस पूरे मामले में आरोपी बनाकर जेल में ठूस दिए गए। Naresh Meena से जब मुलाकात करेंगे तो उनसे क्या बात करेंगे, क्या संदेश देंगे। जब बाबा बाहर आए तो कई बातें कही, कई बातें ऐसी लगी कि बाबा अपनी ही बातों पर विरोधाभास में फंसे हैं। जेल से निकलकर जिस तरीके से उन्होंने बयानबाजी की, कल के अंदाज से पूरी तरह से ठंडे किरोड़ी लाल मीणा साहब नजर आए। आखिर इसकी वजह क्या है? सबसे पहली बात यह जानेंगे कि Naresh Meena से क्या बात हुई, क्योंकि देखिए हर एक मुद्दे पर टोंक जेल से बाहर निकलकर किरोड़ी लाल मीणा ने अपनी बात कही, लेकिन Naresh Meena से मुलाकात को लेकर उन्होंने एक छोटा सा संदेश दिया। उन्होंने कहा कि देखिए जेल की संहिता का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, यानी ये स्ट्रिक्ट जेल मैनुअल के तहत या जेल के जो रूल्स एंड रेगुलेशन रेगुलेशन हैं उनके तहत Naresh Meena जो कि मुख्य अभियुक्त हैं थप्पड़कांड मामले में, उनसे क्या बातचीत हुई है इसकी जानकारी उन्होंने बिल्कुल नहीं दी। लेकिन जिस तरीके से Naresh Meena को लेकर उन्होंने बयान दिया, उन्होंने कहा कि जब मैंने कई आंदोलन किए लेकिन अनियंत्रित भीड़ से मैंने कोई आंदोलन नहीं किया और उस पर कोई राजनीति नहीं की, इस तरह से राजनीति नहीं होती। यानी उनके बयान से पहले बयान सुनिए, उसके बाद बताता हूं।
के तो कोई गोपनीय बात भी नहीं कर सकते। जेल का एक संहिता होती है, उसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता। मैंने प्रयास किया है, जब मैं कोई आंदोलन की है तो चाहे कितनी भी भीड़ हो, प्रयास करता हूँ कि वो नियंत्रण में रहे।
और भीड़ जब नियंत्रणहीन हो जाए तो वहाँ मैं नेतागिरी नहीं करता। देश में कानून का राज है, कानून की पालना होनी चाहिए। प्रशासन भी लोकतंत्र का महत्वपूर्ण पिलर है, हिस्सा है। उसके साथ हाथापाई अत्यंत ही दुखद है, नहीं होनी चाहिए। लेकिन प्रशासन को भी अनावश्यक रूप से बल प्रयोग करके ऐसा नहीं करना चाहिए जो 10-12 लोगों के अंदर जेल में हालात हैं।
तो अनियंत्रित भीड़ को लेकर जिस तरीके से Naresh Meena पर एक बार फिर से Kirodi Meena ने सवाल उठा दिया, उससे बात साफ है कि जो संदेश लेकर, सरकार का संदेश लेकर किरोड़ी लाल मीणा Naresh Meena से बात करने के लिए जेल में पहुंचे थे, शायद वो बात बन नहीं पाई, या तो किसी तरह का ऑफर था। क्योंकि देखिए, ग्रामीणों की मांग न्यायिक जांच को लेकर जिस तरीके से बर्बरता ग्रामीणों पर हुई, ग्रामीण अपनी मांग पर अड़े हुए हैं और ऐसा लग रहा है समाज का साथ भी नहीं मिल पा रहा किरोड़ी लाल मीणा को, और इस वजह से कुछ खास संदेश, कुछ खास बात लेकर जेल में पहुंचे, लेकिन जिस तरीके से बाहर आकर टारगेट किया तो लगा कि शायद Naresh Meena किरोड़ी लाल मीणा की बात नहीं माने। फिर एक बार आकर किरोड़ी लाल मीणा ने कह दिया कि अनियंत्रित भीड़ पर राजनीति नहीं की जाती। उन्होंने अपने आंदोलनों का जिक्र कर दिया। जिस समाज की राजनीति किरोड़ी लाल मीणा करते नजर आए हैं इन चालीस चार दशकों में, वो समाज की राजनीति क्या अब स्प्लिट हो रही है? और इस बात का डर है किरोड़ी लाल मीणा साहब को, और इसी वजह से जिस तरीके से लगातार वो इस मामले में अपनी भूमिका के जरिए इस मामले को सुलझाने की कवायद में हैं, वो मामला और सुलझ नहीं रहा बल्कि उलझता जा रहा है। और ये वजह है, ये वजह ही बाबा किरोड़ी को झिंझोड़ रही है। तो जाहिर तौर पर अनियंत्रित भीड़ पर राजनीति न करने की बात जब किरोड़ी लाल मीणा ने कही, उसके साथ साथ बाबा किरोड़ी ने कई और बात कह दी, लेकिन इतना साफ था कि Naresh Meena से बातचीत सफल नहीं हो पाई। दो नाव में पांव रखकर क्या फंस गए हैं बाबा? देखिए, यह भी एक सवाल महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक तरफ सरकार, अब बाबा किरोड़ी भले कहें ना कहें, वो बार-बार जाकर पब्लिक डोमेन में कहते रहे कि देखिए मैं तो आप ही लोग का हिस्सा हूं, आप ही लोग ने मुझे बनाया है, लेकिन औपचारिक तौर पर वो सरकार का हिस्सा है। और इस मामले में लगातार सरकार की तरफ से क्या फटकार भी पड़ रही है कि आप इस मामले को क्यों नहीं सुलझा पा रहे हैं। एक तरफ लोग ये कहना, लोग ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री भजनलाल ने अपने मंत्रियों को इस मामले को सुलझाने पर लगाया हुआ है, लेकिन ये मामला सुलझ नहीं रहा है। सरकार इस मामले पर पूरी तरह से, पूरे तरीके से बैकफुट पर है। मुख्यमंत्री कुछ बोलने तक को इस मामले पर राजी नहीं है। इस मामले पर किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया सरकारी स्तर पर नहीं दी जा रही है।
बाबा किरोड़ी भले मध्यस्थता कर रहे हैं, बातचीत करा रहे हैं, लेकिन बाबा किरोड़ी ने अपनी भूमिका को लेकर इतना सस्पेंस बनाया हुआ है कि लोग समझ नहीं पा रहे कि बाबा किरोड़ी जो कह रहे हैं क्या वो सरकार का स्टैंड है, क्या वो ग्रामीणों का स्टैंड है। अब देखिए, एक तरफ ग्रामीण है, वो समाज है जिसका हिस्सा होने का, जिस, जिस राजनीति से निकलकर अपने आप को इस मुकाम पर पहुंचाने का दावा किरोड़ी लाल मीणा करते हैं, एक तरफ वो समाज और दूसरी तरफ सरकार जिसका हिस्सा है, और जिस पार्टी की सरकार है उसी पार्टी की सरकार से इस बार जो भाई को टिकट मिला, क्या वो एक बर्डन के तौर पर अब किरोड़ी लाल मीणा के एक दबाव के तौर पर, एक बोझ के तौर पर कंधों पर किरोड़ी लाल मीणा उसको महसूस कर पा रहे हैं, क्योंकि यह पूरा मामला सुलझाने का दायित्व उनके कंधों पर है और भाई के टिकट के बोझ का बोझ भी उनके उनके ही कंधों पर है। अब ऐसे में किस तरफ किस तरफ की आवाज को बाबा किरोड़ी ज्यादा बुलंद करे, यह उनके लिए अपने आप में बड़ा चैलेंज दिख रहा है। देखिए, मैं ये बातें क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जिस तरह का अंदाज कल दिखाई दिया और जिस तरह का विरोधाभास अपने ही अंदाज से आज दिखाई दिया, पहले मैंने बताया आपको किस तरह की बात उन्होंने Naresh Meena को लेकर कही। दूसरा, जुडिशियल जांच करा देंगे। कल तक जुडिशियल जांच पर भड़क रहे थे, आज क्या कह रहे हैं जरा सुनिए जुडिशियल जांच मामले को लेकर।
गहलोत साहब ने सब दफन कर दी, कोई कार्रवाई नहीं की। फिर भी मैं गांव जा रहा हूं, गांव वाले चाहेंगे तो हमारी सरकार संवेदनशील है, जुडिशियल इंक्वायरी भी करा देंगे।
सर सचिन सचिन पायलट कह रहे हैं कि इस पूरे मामले की जुडिशियल इंक्वायरी होना चाहिए, सरकार कहीं ना कहीं लीपापोती कर रही है, डिविजनल कमिश्नर से कराएंगे।
देखो ऐसा है, लीपा पोती का तो सवाल नहीं उठता, पर ऐसा लग रहा है मैं गांव में जाके पूछूंगा, वो कहेंगे भाई आ, मांग उनकी रहेगी गांव वालों की, मैं इसीलिए विशेषकर जा रहा हूँ, आसपास के प्रमुख लोग भी आएंगे, वो कहेंगे जुडिशियल इंक्वायरी कर, कराने की मांग करेंगे तो मुख्यमंत्री जी से।
तो जाहिर तौर पर किरोड़ी लाल मीणा साहब समरावता गांव भी जा रहे हैं, जेल में मुलाकात कर चुके हैं ग्रामीणों से, तमाम चीजें हैं। अब कह रहे हैं कि भाई गांव वाले कहेंगे तो जुडिशियल जांच भी करा देंगे। आपने तमाम तस्वीरें देखी, कल भी जब ग्रामीणों ने अपनी बात रखी तो किस तरीके से भड़के थे किरोड़ी लाल मीणा। अब सवाल यह है कि आखिर यह बदलाव, यह विरोधाभास क्यों, आखिर क्यों अपनी ही बात पर अड़िग नहीं रह पा रहे हैं किरोड़ी लाल मीणा? क्यों किरोड़ी लाल मीणा साहब एक स्टैंड इस पूरे मामले पर नहीं रख पा रहे हैं? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। एक और बाइट सुनवाता हूं आपको। वो कह रहे हैं कि भाई जो जिस तरीके से पूरा मामला हुआ, तमाम जांच हुई इस पूरे मामले पर, क्या मामला, जब एक संवाददाता ने सवाल किया कि आखिर क्या मामला निकलकर सामने आया, तो किरोड़ी लाल मीणा ने एक लाइन में कह दिया कि जो कुछ हुआ वो रात के अंधेरे में नहीं होना चाहिए था। सुनिए।
क्या निकल के आया सर?
निकल के तो यही आया है कि रात के अंधेरे में जो कार्रवाई हुई वो नहीं होनी चाहिए। दिन में तो पता लगता है, लेकिन रात में थोड़ी जल्दबाजी हुई।
तो पूरी तरीके से अंदाज जो देखिए किरोड़ी लाल मीणा साहब का है वो थोड़ा बदला है, यानी वो ये जताना भी चाह रहे हैं, जब ग्रामीणों की तरफ से जेल में गिरफ्तार ग्रामीणों से मिलने पहुंचे तो ये जताना चाह रहे हैं कि देखिए मैं आपके साथ खड़ा हूं, मैं आपके साथ हूं। जो हुआ ग्रामीणों के ऊपर बर्बरता हुई वो नहीं होनी चाहिए थी, और कल तक उसी बर्बरता पर न्यायिक जांच से भड़कते नजर आ रहे थे। तो ये पूरा अंदाज जो है किरोड़ी लाल मीणा का, ये कहीं ना कहीं एक कहे तो डबल स्टैंडर्ड जो है टोंक हिंसा पर वो दिखा रहे हैं। एक और चीज जो सामने आई, देखिए इस पूरे मामले पर एक बहुत अच्छी चीज ये रही कि इस पूरे मामले पर अमित चौधरी और Naresh Meena के बीच जब विवाद हुआ तो ना ही किसी विपक्षी दल ने, ना ही किसी विरोधी नेता ने इस तरह की बयानबाजी की कि ये पूरे पूरा जो विवाद है, जो फर्जी वोट से लेकर थप्पड़कांड का जो मामला था या पुलिसिया बर्बरता का जो मामला था, ये डाइवर्ट होकर के जातिगत लड़ाई ना बन जाए या इस पूरे विवाद में जाति का जहर ना घुल जाए। इस तरह का कोई बयान किसी विरोधी दल, विपक्षी दल ने नहीं दिया, विरोधी नेता ने नहीं दिया। हनुमान बेनीवाल ने एक बात जरूर कही कि एक नहीं दो चार मैं होता तो दो चार मारता, हालांकि इस तरह के बयान उनको नहीं देने चाहिए थे, लेकिन बावजूद इसके हनुमान बेनीवाल ने भी इस मामले को जाति की लड़ाई नहीं बनाया। सवाल यह है कि क्या यहीं आकर किरोड़ीलाल मीणा फंस गए हैं? क्योंकि अगर ये जाति की लड़ाई बन जाती तो शायद किरोड़ीलाल मीणा को इस पूरे मामले को टैकल कर ले जाना थोड़ा आसान हो जाता है। इस सवाल मैं क्यों पूछ रहा हूं? क्योंकि खुद किरोड़ीलाल मीणा ने आज जो बयान दिया उससे सवाल खड़े हो रहे हैं। पायलट, सचिन पायलट के न्यायिक जांच के बयान पर किरोड़ीलाल मीणा ने कहा कि भाई जब आप सड़क पर नहीं उतर सकते तो कम से कम बयानबाजी कर दीजिए। उन्होंने यह भी कहा कि मैं तो तिल का ताड़ बना देता था, आप ताड़ को तिल बना रहे हैं। यह इशारा क्या था? सुनिए जरा क्या कह रहे हैं किरोड़ीलाल मीणा।
वो बैठे बैठे बयान दे रहे हैं, उनको जरा सड़क पर उतरना चाहिए था। मैं भी तो तिल को ताड़ बना देता था, लेकिन जो है अभी उनका विपक्ष का धर्म बनता है।
तो देखा आपने, अब आप अंदाजा लगाइए कि आखिर इस बयान का संकेत, संदेश क्या है।
क्या किरोड़ी लाल मीणा यह संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि विपक्ष के नेता अगर इस पर कुछ बयानबाजी करें इस पूरे मामले पर, तो ग्रामीणों पर हुई बर्बरता और उस पर न्यायिक जांच का मामला डाइवर्ट होकर के क्या ये जाति की राजनीति बन जाए या फिर एक राजनीतिक टूल बनकर यह मुद्दा रह जाए? आखिर किरोड़ी लाल मीणा कहना क्या चाह रहे थे इस पूरे बयान में, यह कहीं ना कहीं समझने की जरूरत है, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि इस पूरी लड़ाई में एक तरफ जहां Naresh Meena जेल में बंद हैं, जिन्होंने एसडीएम को, ऑन ड्यूटी एसडीएम को थप्पड़ मारा, हालांकि उन पर कोर्ट केस चल रहा है, कोर्ट से उनको सजा मिलेगी, लेकिन जो संदिग्ध भूमिकाएं हैं उनकी जांच होकर के ऐसे संदिग्ध आरोपियों को भी सजा मिल पाए, उन उन संदिग्ध तत्वों पर, असामाजिक तत्वों पर कार्रवाई हो सके जिन्होंने टोंक में समरावता गांव में इस विवाद में चिंगारी लगा करके इसको एक बड़ा कांड बना दिया। चाहे उसमें कोई सरकारी अधिकारी हो, चाहे सरकारी कर्मचारी हो, चाहे टोंक में बाहर से पहुंचे असामाजिक तत्व हो जो मामले में हिंसा भड़का करके अपनी राजनीति चमकाना चाहते थे। लेकिन उससे पहले बाबा किरोड़ी को भी अपना बयान और अपने बयानों के मायने क्लियर करने होंगे। बाबा किरोड़ी का जो बयान था जिसमें वो विपक्ष को सड़कों पर उतरने के बजाय बयानबाजी की नसीहत दे रहे हैं, इससे आप क्या समझते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल आज इस INSIDE STORY में इतना ही। जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जो हमारे सवाल हैं, जो टोंक और समरावता गांव में हुई हिंसा और उन ग्रामीणों के हक की आवाज है, वो सरकार तक जरूर पहुंचे। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। अपनी बात, अपना सवाल, अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए हम तक पहुंचा सकते हैं। Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए। TV9 Rajasthan. नमस्कार।